पूरी दुनिया इस समय खतरनाक जानलेवा वायरस कोरोना से मौत की जंग लड़ रही है। पुलिस और प्रशासन लगातार लोगों से घर में रहने की अपील कर रहे हैं ताकि वो खतरनाक कोरोना वायरस से सुरक्षित रह सकें। लेकिन इस बीच एक और ऐसा वायरस है जिसने लोगों को घरों में रहने के बावजूद भी लोग इस वायरस से सुरक्षित नहीं रह पा रहे हैं। वो वायरस है फेक न्यूज़ का वायरस, जो इन दिनों तेज़ी से लोगों को अपना शिकार बना रहा है। Social Media पर कोरोना को लेकर तमाम तरह की बातें की जा रही है। जो लोग अपने तर्क दे रहे हैं, सुझाव दे रहे हैं, कोरोना से कैसे निपटा जाए ये भी बता रहे हैं। वहीं कुछ लोग ऐसे भी हैं जो इस बारे में भ्रामक मैसेज फैलाकर आम जनता में डर का माहौल पैदा करने में लगे हुए हैं। पहले भी हम आपको Social Media पर वायरल हुए कुछ गलत और भ्रामक मैसेज की जानकारी दे चुके हैं। आज भी हम आपके लिए लेकर आए हैं ऐसे ही वीडियो का सच, जिसको लेकर Social Media पर तमाम तरह की बातें की जा रही हैं। Social Media पर एक वीडियो वायरल हो रहा है। इस वीडियो में समुद्र के किनारे कुछ लोगों की लाश दिखाई दे रही है। इस वीडियो के बारे में ये लिखा जा रहा है कि ये लाशें चीन से तैरकर आई हैं। जी हाँ, सोच में मत पड़िए, वीडियो के बारे में यही कहा जा रहा है कि चीन ने अपने यहाँ कोरोना वायरस वाले मरीजों की लाशों को समुद्र में डाल दिया ताकि समुद्री जीव और मछलियाँ इन लाशों को खा लें और इनमें कोरोना वायरस चला जाए। इसके बाद जब लोग इन मछलियों को खाएंगे तो वो भी कोरोना पॉजिटिव हो जाएंगे और इस तरह से चीन कोरोना वायरस फैलने में कामयाब रहेगा। इसके पहले भी कोरोना वायरस को चीन का बायोलॉजिकल वेपन होने पर कई सारी बातें की जा चुकी है। खैर वो अलग मुद्दा है। अभी बात करें इस वीडियो की तो कहाँ से आ रहा है ये वीडियो और क्यों की जा रही है ऐसी बातें, वो हम आपको बताते हैं। इस वीडियो के सच तक अगर जाएं तो ये वीडियो आज से छः साल पुरानी है। साल 2014 की वीडियो है, जब अवैध तरीके से पलायन कर रहे कुछ प्रवासियों की नाव समुद्र में डूब गई थी और इसमें तकरीबन 100 से ज़्यादा लोगों की जान चली गई थी। इसी वीडियो को कोरोना वायरस से मरे लोगों का बताकर Social Media पर शेयर कर झूठा दावा पेश किया जा रहा है, जबकि इस वीडियो का कोरोना वायरस से कोई संबंध नहीं है। वीडियो को साल 2014 में एक यूट्यूब चैनल पर अपलोड किया गया था। वहीं इस वीडियो को लेकर एक वेबसाइट की रिपोर्ट भी सामने आई है, जिसमें कहा गया कि ये हादसा लीबिया की राजधानी त्रिपोली के आसपास कहीं हुआ था, जहां पर कुछ अवैध प्रवासी जो सीरिया से यूरोप जा रहे थे, इनकी नाव समुद्र में डूब गई थी और कई लोग लापता हो गए थे। ये फोटो और वीडियो उसी टाइम के हैं जिन्हें अब Social Media पर फैलाकर लोगों के बीच एक नया भ्रम पैदा करने की कोशिश की जा रही है।
हम फिर से वही कहेंगे कि किसी भी बात को मान लेने से पहले उसकी सच्चाई का पता करें। कोरोना से बचने के साथ साथ Social Media पर फैल रहे इससे फेक न्यूज़ के बारे में भी खुद की और दूसरों की सुरक्षा करें और देखते रहें Ghamasan डॉट कॉम। मैं हूं आपके साथ दीक्षा। अगले सेशन में फिर मिलेंगे एक और नई सच्चाई के साथ। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.